हमारे YouTube channel ancient places में आपका स्वागत है, जहां हम रीवा, मध्य प्रदेश के मनोरम इतिहास के बारे में जानकारी देते हैं। इस एपिसोड में हम रीवा के दिलचस्प अतीत का पता लगाएंगे, जिसमें बघेल साम्राज्य और उसके महत्वपूर्ण योगदान पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। तो आइए इस ऐतिहासिक यात्रा पर चलें। रीवा राज्य, जिसे रीवा के नाम से भी जाना जाता है, भारत की एक राजपूत रियासत थी, जो इसकी नामित राजधानी रीवा शहर के आसपास थी। लगभग चौंतीस हजार वर्ग किलोमीटर, तेरह हजार वर्ग मील के क्षेत्रफल के साथ रीवा बघेलखंड एजेंसी में सबसे बड़ी रियासत थी और मध्य भारत एजेंसी में दूसरी सबसे बड़ी रियासत थी। 1901 में 2.9 मिलियन रुपए के औसत राजस्व के साथ रीवा मध्य भारत की तीसरी सबसे धनी रियासत भी थी। 1933 में बघेलखंड एजेंसी को भंग कर दिया गया, जिसके बाद रीवा को इंदौर रेजिडेंसी के अधिकार में रखा गया। रीवा राज्य को 15 तोपों की सलामी थी। इतिहास के अनुसार रीवा राज्य की स्थापना 1140 ई के आसपास हुई थी। 5 अक्टूबर 1812 को यह एक ब्रिटिश संरक्षित राज्य बन गया। 1 अप्रैल 1875 और 15 अक्टूबर अठारह के बीच रीवा ब्रिटिश भारत के प्रत्यक्ष औपनिवेशिक प्रशासन के अधीन रहा। चार रीवा के शासक ने राजा व्याघ्र देव के संस्थापक शासनकाल के दौरान बांधवगढ़ से शासन किया था, जो गुजराती योद्धा राजा वीर धवल के प्रत्यक्ष वंशज थे। 1617 में महाराजा विक्रमादित्य सिंह ने अपनी राजधानी रीवा स्थानांतरित कर दी। महाराजा मार्तंड सिंह रीवा के अंतिम शासक थे जो देश के भारत बनने के बाद भारत संघ में शामिल हुए। उद्धरण वांछित। अकबर को 10 साल की उम्र में रीवा में शरण दी गई थी, जब उसके पिता हुमायूं युद्ध में हार के बाद भारत से भाग गए थे। राजकुमार रामचंद्र सिंह और अकबर शाही उत्तराधिकारी के रूप में एक साथ बड़े हुए। महाराजा रामचंद्र सिंह और अकबर मित्र बने रहे। 1550 के मध्य में महाराजा गुलाब सिंह के समय में रीवा भारत की पहली रियासत थी जिसने हिंदी को राष्ट्रीय भाषा घोषित किया था। उन्हें आधुनिक भारत में पहली उत्तरदायी सरकार घोषित करने का श्रेय भी दिया जाता है, जिसने रीवा राज्य के नागरिकों को अपने राजा के निर्णयों पर सवाल उठाने का अधिकार प्रदान किया। राज्य 1812 में ब्रिटिश सर्वोच्चता के अधीन आ गया और 1947 में भारत की आज़ादी तक ब्रिटिश राज के अंतर्गत एक रियासत बना रहा। राजा वेंकट रमन सिंह बी डॉट एक आठ सात छः आर डॉट एक आठ आठ शून्य एक नौ एक आठ के लंबे अल्पमत के दौरान राज्य के प्रशासन में सुधार किया गया था। 1901 में शहर में एक हाई स्कूल, एक मॉडल जेल और दो अस्पताल थे, विक्टोरिया अस्पताल और जेनाना अस्पताल। और यह हमें रीवा और बाघेल साम्राज्य के इतिहास पर इस अध्याय के अंत में लाता है।
अगली बार हमारे साथ जुड़े क्योंकि हम इस मनोरम शहर के इतिहास से और अधिक दिलचस्प कहानियां उजागर करेंगे। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन घंटी दबाएं। देखने के लिए धन्यवाद।